इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Slew Rate एंड उससे रिलेटेड जो Numerical Problems हैं उनको भी यहाँ पर सोल्व करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, तो Slew Rate पे आते हैं। तो Slew Rate की जो डेफिनेशन है, है ना, तो Slew Rate बेसिकली क्या है, जो ऑपरेशन एम्पलीफायर की जो डेटा शीट आती है तो उसमें मैन्युफैक्चरर उसको मेंशन करता है। तो as per definition Slew Rate क्या है, चेंज इन आउटपुट वोल्टेज, है ना, पर यूनिट टाइम। और यहाँ पर जो टाइम है वो माइक्रो सेकंड में है। एक्चुअली जो Slew Rate है ये डिपेंड करता है, जैसे कि हमारा कोई ऑपरेशन एम्पलीफायर है ना या कोई सिस्टम है तो इसके अंदर चार स्टेजेस हैं, है ना। तो जब कुछ इनपुट पे अगर कुछ हम सिग्नल दे रहे हैं, है ना, तो आउटपुट तक आने में जो प्रोपगेशन डिले है, ऐसे ही जब इनपुट में कुछ चेंज हो रहा है तो वो चेंज आउटपुट तक आने में जो भी टाइम लेगा तो प्रोपगेशन डिले जो है आपकी उसको पीडी बोल देते हैं, है ना, प्रोपगेशन डिले को। तो प्रोपगेशन डिले जो है आपकी नैनो सेकेंड से लेके माइक्रो सेकेंड तक की रेंज में हो सकती है, है ना। तो यहाँ पर बहुत सारे इंटरनल बहुत सारे सर्किट हैं, तो पहले एक स्टेज है, सिग्नल वहाँ जाएगा, फिर दूसरी स्टेज में जाएगा, फिर तीसरे में, और उसके बाद फिर आउटपुट पर आएगा। तो इस तरह का है, ठीक है। तो जो टाइम है यहाँ पर, जो प्रोपगेशन डिले का टाइम है नैनो सेकेंड से माइक्रो सेकेंड तक का, तो यहाँ पर वही हम लेके चल रहे हैं। तो जो जो टाइम रहेगा, है ना, तो जो आउटपुट का जो change in output divide by change in time, तो टाइम जो है वो हम माइक्रो सेकेंड में लेके चलेंगे। तो ये इसकी यूनिट है Slew Rate की। अच्छा, अब जो मैन्युफैक्चरर जो इसको मेंशन कर रहा है डेटा शीट में, अपना कोई प्रोडक्ट जो ऑपरेशन एम्पलीफायर उसने दिया, उसके करस्पॉन्डिंग उसने बताया कि ये Slew Rate है, इसका इतना है, तो उससे जो उसको यूज़र है उससे उसको क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है ये समझो। तो यूज़र को जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो ये बताएगा कि ये जो रेट ऑफ चेंज है आउटपुट का पर यूनिट टाइम, है ना, पर माइक्रो सेकेंड, ये मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज है, ठीक है। तो मैक्सिमम रेट जो आउटपुट का है चेंज होने का पर माइक्रो सेकेंड वो दिया है। तो कहने का मतलब क्या है, अब उसको अब वो उससे क्या देखेगा कि मैं जो इनपुट दे रहा हूँ उसकी मैक्सिमम कितनी फ्रीक्वेंसी दे सकता हूँ कि वो आउटपुट पे डिटेक्ट हो जाए, ठीक है, है ना। अगर Slew Rate से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी का जो Slew Rate जो चेंज है आउटपुट का, और हम मैं इनपुट जो चेंज कर रहा हूँ उसके करस्पॉन्डिंग वो उसे ज़्यादा जल्दी चेंज कर रहा हूँ, तो आउटपुट पे वो चेंज आएगा ही नहीं, तो जो रीडिंग आएगी वो गलत आएगी, है ना। दूसरा है, अब we note जो है वो डिपेंड करता है दो चीज़ पे। वी नोट इक्वल्स टू है आपका एक तो जो गेन है, है ना, तो close loop gain, close loop लेके चल रहे हैं तो close loop gain multiply by V input ले लेते हैं, ठीक है, या वी डी ले सकते हैं।
ठीक है, इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग दोनों एम्पलीफायर में से कोई सा एक ले लेते हैं तो हम वो मान लेते हैं वी इन है। तो जो क्लोज लूप गेन है, है ना, एक इस पर भी आउटपुट डिपेंड कर रहा है। अगर गेन ज़्यादा है तो आउटपुट जो है वो ज़्यादा आएगा, तो ज़्यादा आएगा तो चेंज जो है वो ज़्यादा होगा, है ना। तो अब जो आउटपुट है, है ना, चेंज जो आउटपुट में जो चेंज है वो दो चीज़ पर डिपेंड कर रहा है। एक तो इनपुट जो सिग्नल है उसकी फ्रिक्वेंसी पर, जो आप वी आई दे रहे हो उसकी फ्रिक्वेंसी पर, है ना, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी उतना ही आउटपुट पे चेंज आएगा, उतना ही इनपुट पे भी चेंज आएगा, तो उसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट पे भी उतना ही चेंज आना चाहिए, है ना। अब ये जो इसकी लिमिट है कि आउटपुट चेंज जो है मैक्सिमम जो आउटपुट चेंज हो सकता है पर यूनिट या पर माइक्रो सेकेंड, वो इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, तो इसका मतलब है एक लिमिटेशन हो गई हमारी इनपुट फ्रिक्वेंसी की, और दूसरी लिमिटेशन क्या है, आउटपुट डिपेंड करता है क्लोज लूप गेन पे, तो दूसरी लिमिटेशन है गेन की, है ना, तो कितना मैक्सिमम गेन रख सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हम समझेंगे न्यूमेरिकल की हेल्प से। तो यहाँ पर फर्स्ट ये एग्जांपल है, ये सोलो एग्जांपल है। तो यहाँ पर Slew Rate दिया हुआ है टू वोल्ट पर माइक्रो सेकेंड का, ठीक है। तो आउटपुट का जो मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज है वो टू वोल्ट है पर micro second. Maximum close loop voltage gain पूछा है, ठीक है, और इनपुट का बताया है कि इनपुट जो आपका चेंज हो रहा है, जो वेरी कर रहा है, वो zero point five volt in ten micro second कर रहा है, ठीक है। तो डायरेक्टली देख सकते हैं कि भाई टेन माइक्रो सेकेंड में जीरो पॉइंट फाइव वोल्ट का चेंज हो रहा है, पर आउटपुट जो है वो वन माइक्रो सेकेंड में टू वोल्ट का चेंज है, ठीक है। तो इन दोनों के स्केल बराबर कर लो, और आउटपुट में और इनपुट में जो रिलेशन है वो है ये वाला रिलेशन, ठीक है। तो स्केल अगर इक्वल कर लेते हैं तो स्केल करने इक्वल करने के लिए टेन से इसको डिवाइड कर दें तो ये आ जाएगा zero point zero five पर माइक्रो सेकेंड। ये चेंज आ गया इनपुट का, एक माइक्रो सेकेंड में इनपुट में जो चेंज आ रहा है वो ये है। आउटपुट में जो Slew Rate है वो मैक्सिमम है ये, है ना, मैक्सिमम आउटपुट इतना चेंज हो सकता है। तो अब इसका क्लोज लूप गेन कितना होगा, तो यहाँ पर ये we note की वैल्यू ले लो, चेंज है दोनों में, तो इसको इस तरह से भी हम एक्सप्रेशन को बना सकते हैं, A C L multiply by V in, तो change in output per unit time equals to A C L तो कांस्टेंट है, है ना, आर एफ और आर वन की वैल्यू से सेट होगा जो भी फीडबैक एलिमेंट है, multiply by change in V N V in divide by change in time, ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन बनेगा। तो change in output voltage direct आप यहाँ पर इसको प्लेस कर देंगे, तो ये तो जो Slew Rate का जो फार्मूला है वो यही है, है ना, तो यही है हमारा, तो इसको यहाँ पर प्लेस कर देंगे और इसको जो यहाँ दिया हुआ है उसको डायरेक्ट इधर प्लेस कर देंगे, ठीक है। या सीधे सीधे इन दोनों का स्केल इक्वल करो, ये zero point zero five micro second हुआ, ये टू वोल्ट है, तो जो इनपुट इतना है और आउटपुट मैक्सिमम इतना होना चाहिए, है ना, जीरो पॉइंट जीरो फाइव अगर इनपुट है, ठीक है, तो आउटपुट का जो चेंज, जो आउटपुट है वो इतना होना चाहिए। अभी चेंज की बात कर ही नहीं रहे, ठीक है, तो चेंज को छोड़ देते हैं।
तो मैक्सिमम आउटपुट इतना होना चाहिए, ठीक है। माइक्रो सेकेंड के है तो ठीक है, माइक्रो सेकेंड स्केल रखने की एक माइक्रो सेकेंड में जो चेंज होना चाहिए इनपुट पे इतना चेंज होगा, तो आउटपुट पे मैक्सिमम इतना चेंज होगा। तो क्या करें, एक दूसरे को डिवाइड कर दो, टू वोल्ट को divide by zero point zero five कर दोगे, आंसर फोर्टी आ जाएगा, ठीक है। तो पर माइक्रो सेकेंड जो इनपुट में चेंज है जीरो पॉइंट जीरो फाइव और मैक्सिमम जो आउटपुट चेंज हो सकता है पर माइक्रो सेकेंड वो है टू वोल्ट, ठीक है। तो डिवाइड कर दिया तो गेन, मैक्सिमम जो गेन है क्लोज लूप गेन वो है फोर्टी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैक्सिमम सिग्नल फ्रिक्वेंसी। तो गेन हो गया, गेन फैक्टर था, अब एक फैक्टर है फ्रिक्वेंसी का। तो सपोज करो कोई सिग्नल दिया है V I A sine two pi F T, ये हमने कोई सिग्नल इनपुट पे दिया, उसके करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट आया ये आया। तो यहाँ पर के इक्वल्स टू क्या है, ए जो है वो गेन है, मतलब ए जो है जो इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं उसका एम्पलीट्यूड है। तो के इक्वल्स टू बनेगा, आ, एक तो जो गेन है क्लोज लूप गेन है ना, किसी एम्पलीफायर में दिया और मल्टीप्लाई बाई ए, तो ए जो है जो इनपुट सिग्नल दे रहे हैं, ठीक है, जो इनपुट सिग्नल दे रहे हैं उसका एम्पलीट्यूड। तो अब यहाँ पर जो जो मैक्सिमम रेट जो चेंज है, है ना, जो आउटपुट में जो चेंज हो रहा है उसका मैक्सिमम रेट कितना होगा, तो के की मल्टीप्लाई फ्रीक्वेंसी से कर देंगे, के की मल्टीप्लाई जो इसकी फ्रीक्वेंसी है टू पाई एफ यानी एंगुलर फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो के है क्लोज लूप गेन और ए है जो एम्पलीट्यूड है, जो भी इनपुट इनपुट का एम्पलीट्यूड है वो, ठीक है। तो ये है आउटपुट का एम्पलीट्यूड बनेगा, ठीक है। फ्रीक्वेंसी तो सेम ही रहेंगी दोनों की, इनपुट और आउटपुट की फ्रीक्वेंसी दोनों सेम ही रहेंगे, है ना, फ्रीक्वेंसी में तो कुछ चेंज ही नहीं कर रहे। अच्छा, तो ये जो टर्म बनी ये बनी ओमेगा के, ठीक है। तो मैक्सिमम जो सिग्नल का यानी जो भी आउटपुट जो सिग्नल है, है ना, जो मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज है आउटपुट का वो है two pi F K V. Clear है। अच्छा, अब क्योंकि हमें डिस्टोर्शन जो मैक्सिमम रेट है ये आउटपुट का ये है, ठीक है। अब ये अब किससे रिलेटेड है, अब ये रिलेटेड है Slew Rate से। तो अगर मैं Slew Rate की बात करूं तो Slew Rate भी बता रहा है maximum rate of maximum rate of change of output, तो ये Slew Rate भी बता रहा है। अब मेरा सिग्नल जो चेंज हो रहा है वो ये हो रहा है, तो अब ये जो सिग्नल है हमारा जो चेंज हो रहा है आउटपुट सिग्नल, वो इसके इक्वल होना चाहिए या इससे लेस होना चाहिए। तो यहाँ पर ये इक्वेशन हमने बना दी, ठीक है। तो Slew Rate जो है, है ना, वो ग्रेटर होना चाहिए या इक्वल होना चाहिए जो भी हमारा आउटपुट जो आ रहा है। तो यहाँ पर ये टू पाई एफ के लेस देन और इक्वल्स टू एस आर के बन गया, ठीक है। तो ओमेगा के इक्वल्स टू ये लिख सकते हैं, और फ्रिक्वेंसी के टर्म में निकालना है तो ये हर्ट्स में आएगा, और ओमेगा में निकालोगे तो रेडियन पर सेकंड आएगा, ठीक है। तो इस तरह का है। तो एंगुलर जो हमारे जो एंगुलर वेलोसिटी है, है ना, या एंगुलर फ्रिक्वेंसी है, वो एस आर डिवाइड बाई के। तो ओमेगा जो है, जो इनपुट फ्रिक्वेंसी है, है ना, मैक्सिमम सिग्नल फ्रिक्वेंसी है, मैक्सिमम इनपुट सिग्नल फ्रिक्वेंसी है, वो लेस देन क्या होनी चाहिए, एस आर डिवाइड बाई के के। तो अब इसको एक न्यूमेरिकल की हेल्प से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर न्यूमेरिकल है हमारे पास, ऑपरेशन एम्पलीफायर है, Slew Rate दिया हुआ है। अच्छा, ये तो हमने जो पीछे डिस्कस किया था बिल्कुल वैसा ही है, है ना, तो इसको कर लेंगे। तो ये पॉइंट जीरो थ्री बनेगा, तो two point four divide by point zero three, तो इसको सोल्व कर लेंगे। आ, कितना बनेगा, एट्टी आएगा, यहाँ पर एट्टी आ गया गेन, जो क्लोज लूप गेन है इसका आएगा एट्टी। अच्छा, इसके लिए क्या करना है, अब यहाँ पर देखो वी वन दिया है फिफ्टी मिली वोल्ट, इसका जो फिगर है, डायग्राम है इस क्वेश्चन का, वो ये है। फिफ्टी मिली वोल्ट दिया है, एस आर की वैल्यू इतनी दी है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी निकालनी है, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी इसमें भी निकाल लो और चाहे रेडियन में, दोनों में निकाल लो, ठीक है। तो हमें चाहिए क्या चाहिए, हमें पहले के की वैल्यू चाहिए। भाई एस आर की वैल्यू गिवन है, के की वैल्यू नहीं है, टू पाई, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। के की जो वैल्यू है, के की वैल्यू होगी जो क्लोज लूप गेन है और इनपुट जो दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है, तो इसकी multiply close loop gain multiply by V one. तो क्लोज लूप गेन कितना है, अब क्योंकि इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, ठीक है, तो कितना हो गया टू हंड्रेड डिवाइड बाई टू। अब ठीक है, प्लस माइनस, अब उससे कुछ लेना देना नहीं है, है ना, चेंज चाहे पॉजिटिव में हो चाहे नेगेटिव में हो, वो चेंज ही है, ठीक है। तो यहाँ पर इतना ज़्यादा उसको मैटर नहीं करना। यहाँ पर ये वन हंड्रेड बन गया, one hundred multiply by fifty milli volt, ये के की वैल्यू आई, ठीक है। यहाँ के की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दोगे, चाहे इधर कर लो चाहे इधर कर लो, दोनों में निकाल लो, हर्ट्स में निकाल लो, रेडियन में निकाल लो, ठीक है। तो एस आर जो है हमारा zero point four volt per micro second. अब यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ ये होगी, जब आप माइक्रो सेकेंड ले रहे हैं, है ना, तो इसको ध्यान रखना है। डिवाइड बाई के जो है वो हमारा ये है, तो ये फिफ्टी, ये हंड्रेड, तो कितना हो गया फाइव थाउजेंड, है ना, तो फाइव वोल्ट हो गया, ठीक। अब ये माइक्रो सेकेंड में है, अब इसको सेकेंड में बनाना है, भाई फ्रिक्वेंसी निकलेगी तो जैसे रेडियन पर सेकंड निकाल रहे हैं, ऐसे ये हर्ट्स में निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ठीक है, रेडियन में निकाल देते हैं पहले, तो ये बनेगा zero point four multiply by ten to the power six divide by five, ठीक है।
तो ये बन के आएगा। तो जो फ्रीक्वेंसी बन के आएगी पॉइंट फोर्टी कर लो, तो eight multiply by ten to the power four radian per second, ये फ्रिक्वेंसी आएगी। ये मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी है जो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा की तो जो सिग्नल है आउटपुट सिग्नल वो डिस्टॉर्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्टॉर्शन से बचाना है तो इनपुट जो फ्रिक्वेंसी रहेगी सिग्नल की वो ये रहेगी, और डिवाइड बाई टू पाई कर दोगे तो हर्ट्ज में आ जाएगी, है ना। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये है, ये एग्जाम्पल है, बोलस्टेड में ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, वो दोनों जो थी अनसॉल्व प्रॉब्लम थी। यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर भी के निकालना है सबसे पहले, तो K equals to two forty divide by A, तो ट्वेंटी फोर हो गया, मल्टीप्लाई बाई इनपुट यहाँ पर दिया हुआ है पॉइंट जीरो टू, तो पॉइंट जीरो टू ये दिया हुआ है, ठीक है जी, ठीक है। अब ओमेगा इक्वल्स टू क्या है, ओमेगा लेस देन और इक्वल्स टू एस आर होना चाहिए, है ना। तो एस आर डिवाइड बाई के ये है, तो एस आर है यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब इसको मैं सेकंड में कन्वर्ट कर लेता हूँ, zero point five multiply by ten to the power six, ये पर सेकंड हो गया, डिवाइड बाई के, के जो है वोल्ट में है, तो ट्वेंटी फोर, ठीक है, तो वोल्ट पर सेकंड में ही आएगा output, twenty four multiply by zero point two, तो ट्वेंटी फोर कितना बनेगा, एट फोर पॉइंट फोर एट बन जाएगा, है ना। तो ज़ीरो पॉइंट फोर एट, तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फोर एट है, यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फाइव है, तो वन से तो अब अभी आएगा, तो वन पॉइंट वन मान लेते हैं, ठीक है, कैलकुलेट करके देख लेना, multiply by ten to the power six radian, यहाँ पर भी ये जो है ओमेगा दिया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर ओमेगा ही निकाल लेंगे, तो रेडियन पर सेकेंड, तो यहाँ पर भी जो ओमेगा है रेडियन पर सेकेंड में दिया हुआ है। तो यहाँ पर जो इनपुट जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी दी हुई है वो ये दी हुई है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि जो मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी है कितनी यूज कर सकते हैं, तो ये मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी की रेंज है, तो 1.1 multiply by ten to the power six radian per second तक हम इनपुट फ्रिक्वेंसी दे सकते हैं। और ये जो फ्रिक्वेंसी है, है ना, जब इसको देंगे तो आउटपुट पे कोई भी डिस्टोर्शन नहीं आएगा, ठीक है। और इससे भी इंक्रीज़ करते करते कर जाएँ तो इस फ्रिक्वेंसी तक भी अगर जा रहे हैं तो आउटपुट में कोई नहीं आएगा, पर इससे ऊपर अगर जाएंगे तो फिर आउटपुट जो है डिस्टोर्ट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.